नेता बनने का सबसे आसान फार्मुला भारत के अंदर मेरे एक मित्र हैं बहुत दिनों बाद मुझे मिले तो पता चला कि वो नेता बन गए मैंने का भई तुम नेता कैसे बन गए तुमारे अंदर तो नेता का कोई गुण मैंने देखा नहीं तुम neta वाजी में थे भी नहीं ये अचानक neta बनने का कैसे तुमरे मन में आये और तुम सफल कैसे हुए तो चुकि मेरे मित्र रहे हैं बहुत प्यारे मित्रे हैं बच्पन में साथ साथ हम रहे हैं और एक दूसरे की कम्या भी जानते हैं थोड़े मुस्कराए, बोले वीडियो बनाते हो, मेरा नाम तो नहीं नहीं लोगे, मैंने का नाम तो नहीं लोगा, मगर इस फार्मुले को बताऊंगा सबको जो आप मुझे बताऊगे, क्या मेरा नाम मतले है न, बाकी आप कुछ भी बताते रहे न, कोई दिक्कत नहीं, ये घर में रोटी नहीं खाने के लिए, अम्मा के पास में चूले नहीं, खपले नहीं, और बाहर जब नेतागरी करते हैं, तो कार भी है, बंगला भी है, लोग अपने काम किराने के लिए आते हैं, लोट-पोड़ और नोटों पे नोट देके चले जाते हैं, एक बात फ़ॉन पर जोटे कि को सच्चे की हो जाती है और जब नेता राइस्टाड हो जाता है कहीं तो फिर अपसर क्या और क्या लोगें सारे चमचागिरी में बिचे बिच ले आते हैं जिंदगी आश्की है ऐसा लगता है कि जिससे स्वरक की सारी अपसाएं और सुरक का सारा सुक यहीं उतराया है तो ऐसा मैंने देखा तो मैंने सोचा कि भाई मैं जब मैं कुछ करी नहीं पाया तो कम से कम नेता तो मैं बन जाओ तो मैं नेता बनने का अध्यन करने लगा कि कैसे बनूँ सुरू में ते मैंने सोचा कि मेहनत करके लोगों को जगाना चाहिए घर कर जाके लोगों को बताना चाहिए कि देखो तुम्हारे दुख ऐसे हैं, दर्द ऐसे हैं मैं तुम्हारे लिए ऐसा करूँगा मैं तुम्हारे लिए नौकरी लेकर आउँगा मैं तुम्हारे लिए पढ़ाई लेकर आउँगा मैं तुम्हारे लिए अस्पिताल बनवाऊँगा मैं तुम्हारे लिए सारे काम करूँगा मैं तुम्हारे घर पक्के बनाऊंगा, सड़क पक्के बनाऊंगा मगर मैंने ये देखा कि इस तरह तो नेतागरी नहीं हो गाएगी मैं मर जाऊंगा फिर भी एक काम नहीं होगा तो मैंने कई लोगों का अधन किया तो पाया कि वे नेता बनने का जो सबसे सौर्ट और सबसे सल फार्मुला है वो बहुती मैदार है और उसमें करना का आपने कुछ नहीं है एक नेता आपको ढोड़ो बस कोई साथी जो थोड़ा सा एस्टाबलिस हो रहा हो या जिसका थोड़ा सा नाम हो गया इसको लोग जानते हों या जो उपर चड़ रहा हो बस वो नेता ही आपको नेता बनाएगा मैंने का कैसे बनाएगा यह तो बड़े कमाल की बात है नेता आपको नेता बनाएगा तो वो क्या करेगा कह रहे यही तो कमाल की बात है उस नेता को आप पकड़लो और पहले लिए धन कर लो कि वो नेता कितना रिपैल करता है कितना आपको वो कितना आपके पीछे पड़ेगा कितना नहीं अगर आपको लगता है कि कहीं कोई जान का खत्रा नहीं है और सिर्फ कोट केस वायरा ही होंगे या थोड़ी बहुत कोट केशरी होगी तो फिर वो सेफ है तो मैंने का उसमें क्या है कहरें उस नेता को आप गालिया देना सुरू करो मीडिया में अपना वीडियो बना के और जो टीवी सारे जतने भी हैं मीडिया वाले ये सब मैनेज हो जाते हैं इंता यारी दोस्ती करके इनको मैनेज करके आप इनके सामने बैटो और उस नेता को द्रादन गाली बखना सुरू करो और जब आप उस नेता को गाली बखोगे तो उस नेता की जो सपोर्टर हैं वो अंदवक्त होते हैं वो आपको गाली बखेंगे बदले में जब वो आपको गाली बखना सुरू करें तो इसका मतब आपकी दुकान चल गए अब आप नेता बन गए क्योंकि जतनी वो गाली आपको बखेंगे उतनी तेजी से आपका नाम चारतर फेलेगा और जतने आप इस्टेटमेंट गाली के देंगे और उल्टे शीदे देंगे ये ध्यान रखना कि उसमें वेलफेर की कोई बात ना हो उसमें देसित की कोई बात ना हो वेलफेर की कोई बात ना हो लोगों के किसी सुक्सुविदा की कोई बात ना हो ना ही उसमें कोई हैसारी बात है उल्जलूर और बेकार की बतंगड जो किसी आदमी के काम की ना हो सिर्फ वो ही कहनी है कपड़े कैसे पहन रहा है इसके बाल कैसे कड़े हुए है, इसका जूता कैसा है, इसकी गाड़ी कैसी है, इसका निक्तर कैसा है, इसका पजामा कैसा है, ये खाता कैसा है, ये रोता कैसा है, ये पीता कैसा है, इसके परिवार में एक घर ही है, इसका मकान का दरवाजार ऐसा, इसका जो गिलास है, वो ट बूलना है इससे क्या होगा एक तो उसके नेता की टीयारगी प्ड़एगी तो वो चाहेगा कि उसके वारे में आप जिक्र करें तो वो खुश होगा क्योंकि अगर आप नेता ग डिलीके गराफ में पांच नबर पर पहुँचेंगे तो जिसके बारे में आप बोलेंगे वो आठ नंबर पहुँच जाएगा तो दोनों नेता एक दूसरे को बढ़ाएंगे वो आपको कुछ नहीं कहेगा वो सिर्फ गुसाएगा और गुसाएगा आपको जवाब देगा टीवी पे जवाब देगा करेगा कुछ नहीं जवाब देगा जो उसके भक्ते हैं फिर आपके भक्त बनने सुरू जाएगे फिर लोग दो भागों तूट जाएगे जो आपके भक्ते हैं वो उसके भक्तों गाली देंगे और जो उसके भक्त हैं वो आपके भक्तों गाली देंगे भक्त भक्त आपस में लड़ेंगे और आपका TRP पड़ेगा दोनों नेता पिर्सन कभी बाइचांस अगर मिल जाएं किसी होटल में या किसी जगे मिल जाएं तो बातरूम में हेलो हाइ कर लें दोनों ही एक दूसरे के सह हुगी हैं दोनों ही एक दूसरे के भाई हैं दौनों ही रहें दूसरे को नेता बना रहें ये अनकास के बोångसा ही लोग किया जमीन पर आपकोछ नहीं तो मैंने खाल गया उसके लिए सापाच धी उसके भक्त लग गए मेरे भक्त लगे और मैं धीज़ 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 करके नेता बन गया उसे भी टिकेट मिल गया, मुझे भी टिकेट मिल गया जीतना एक को था, वो अलग जी कैसे, मैं अलग जी कैसे बस मैं ऐसे ही नेता बन गया और ये सारे नेता ऐसे ही बनते हैं मैंगर आप जब भी टीवी पे, जब भी पोच्ट पे, जब भी फेस्वुक पे, जब भी कहीं किसी आदमी का कोई ऐसा वीडियो देखें, जो किसी को चेलेंज कर रहा हो, जो किसी को धमका रहा हो, जो किसी को जान से मानने की धमकी दे रहा हो, या किसी को देख लेने की धमकी दे रहा हो, या किसी की टांग तोड़ने की धमकी दे रहा हो, या किसी को ये कह रहा हो कि आप तुझे हमारी कौम देखेगी, आप तुझे हमारी जाती देखेगी, आप अब ये रास्ता समझ में आ गया, जबचा सोचल मीडिया आया है, अब से लोग एक दूसरे को चेलेंज करकरके, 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 एक नमबर का नेता, दो नमबर का नेता, तीन नमबर का नेता, चार नमबर का नेता, नेता की लाइन में उपर जाते जा रहे हैं, ममरिका से आगे क्यों नहीं हैं, ये सारे लोग पढ़ क्यों नहीं रहे हैं, ये सारे लोग पढ़ क्यों नहीं रहे हैं, ये देश में जो ये अफरा तफ्रीय ये कब खतम होगी, ये हम लोग दुनिया के टकल लेने लाये कब होंगे, सारे बच्चों को इंगलिस कब आएगी सारे बच्चे लिखना कब सीखेंगे हमारे यह जो भिकारियां यह कब खतम होंगे हमारे यह जो गरीब लोग हैं यह गरीबी कब खतम होगी हमारे यह जो यह भुकमरी है यह कब खतम होगी इसका एक भी परसंद नहीं करेगा और जो नेता ऐसा प्रसंद कर ले या करता हो आप समझ जाना कि जिन्दगी में उपर नेता नहीं बन पाएगा ये समा सुधार्ग दो बन सकता है वगर नेता का गुण नहीं है भारत में तो सोट कट में बहुत जल्दी नेता बनने के यही गुण है तो अगले बार जब आप किसी के भढ़काओ भासन पे किसी की भढ़काओ वीडियो पर किसी की भढ़काओ जो एस तरह की वीडियो आए जिसमें चेलेंज हो और उसको जब आप शेयर करें तो अपनी पीट थप थपाएं कि हमने नेता जी को आगे बढ़ा के नेता बना दिय क्योंकि लोग अच्छी बात को share नहीं करते हैं मगर नेता जानते हैं कि क्या share होना है इसलिए वो आपके लिए ऐसा वीडियो बनाते हैं कि आप फटाफट फटाफट उसको share बार मार के और उसको बहुत जल्दी नेता बना देते हैं इसमें वो आपका आभारी होता है, आपको भी आभार है, उनको भी आभार है, बाकी देश में जो होता है वो चलता रहेगा, धन्यवाद। पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है, ये सभी कॉपिराइट फिरी हैं, आप अपने फेस्बुक पे, अपने पेज़ पे, अपने टूटर पे, या अपने हंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं, भासा में बताते हैं, हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे, कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद थांभ शरनं गछा में धंवश रनं संग शरनं गछा में संघंशरनं कच्छा में